गोंदिया के निकट आसोली के तीन मकानों में लगी भीषण आग, सब कुछ जलकर राख। कहा यह जा रहा है कि रात्रि में ढाई बजे लगी आग, आग में सभी चीजें जलकर खाक। आग का अद्याप कारण पता नहीं चला। जिले के आमगांव थाना अंतर्गत तिगांव के समीप आने वाले ग्राम आसोली में तीन मकानों में आग, मवेशियों के तबेले में अचानक भीषण आग लग जाने से सब कुछ जलकर राख होने की जानकारी सामने आई है। यह हादसा 8 मई की रात्रि उस समय प्रकाश में आया जब आग की लपटों को ग्रामीणों ने देखा। हादसे के बारे में जानकारी मिली कि जिस घर में तबेले में आग लगी वो आसोली के पूर्व पुलिस पाटिल धोंदूजी बाबूलाल हरिनखेड़े का मकान था। मकान में धान के अनाज के बोरे, पशु आहार रखा हुआ था। सामान के अलावा 10 तोला सोना, एक लाख बीस हजार रुपए नगद, बैल बंडी, साइकिल, कवेलू आदि सहित 15 लाख की क्षति होने का अनुमान सामने आया है। बताया गया है कि ऊपर में तनस रखी हुई थी। परिवार नए मकान में सो रहा था, तभी अचानक आग आग की आवाजें आई। मकान मालिक धोंडू हरिनखेड़े, घनश्याम हरिनखेड़े, मेघलाल हरिनखेड़े व राधेश्याम हरिनखेड़े इस गूंज से जागे और ग्रामीणों की मदद से पानी डालकर आग बुझाने की कोशिश की, परंतु सब जलकर राख हो चुका था। इस घटना पर अग्निशामक दल को सूचना दी गई, पर उनके पहुंचने तक बहुत देर हो चुकी थी। इस घटना की खबर राजस्व विभाग पटवारी को दी गई, जिसके बाद अधिकारी व कर्मचारियों ने घटनास्थल पर पहुंचकर पंचनामा किया। खबर लिखे जाने तक यह आग कैसे लगी, इसकी कोई भी पुष्टि नहीं हो पाई। बहरहाल इस मामले पर पुलिस जांच कर रही है।